खबरें जिससे है आपको सरोकार। बेंगलुरु कैफे विस्फोट, शिवकुमार का दावा, संदिग्ध की पहचान हो गई है। कर्नाटक के उपमुख्यमंत्री डी के शिवकुमार ने शुक्रवार को कहा कि यहाँ एक कैफे में विस्फोट के लिए जिम्मेदार संदिग्ध की पहचान कर ली गई है और आरोपी को कुछ ही घंटों में गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मुख्यमंत्री सिद्दारमैया ने पहले कहा था कि बेंगलुरु के आईटी हब व्हाइटफील्ड में रामेश्वरम कैफे में शुक्रवार को हुआ विस्फोट इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस आईईडी के कारण हुआ था। विस्फोट में कम से कम दस लोग घायल हो गए। इस बीच पत्रकारों से बात करते हुए उनके डिप्टी शिवकुमार ने कहा, हमें विश्वास है कि उसे संदिग्ध कुछ घंटों में ट्रैक कर लिया जाएगा। हमारे अधिकारी बहुत सक्षम हैं। उसके चेहरे की विशेषताओं को देखा गया है और कमोबेश उसकी पहचान कर ली गई है। उचित समय पर हमारे पुलिस अधिकारी media से बात करेंगे। यह विस्फोट दोपहर करीब एक दशमलव एक पाँच बजे हुआ, जब अधिकांश ग्राहक कैफे में दोपहर का भोजन कर रहे थे। बिहार में बिजली उपभोक्ताओं को राहत, दरों में दो प्रतिशत की कमी। बिहार में बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत मिली है। बिजली की दरों में दो प्रतिशत कटौती की घोषणा की गई है। राज्य विद्युत विनियामक आयोग ने शुक्रवार को वर्ष 2024 से 25 के लिए नई दरों की घोषणा की, जिसमें सभी श्रेणी की बिजली दरों में दो प्रतिशत की कमी हुई है। बताया जाता है कि बिजली कंपनियों ने इस साल बिजली दरों में करीब तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी का प्रस्ताव दिया था। यह लगातार चौथा साल है जब बिजली की दर में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। आयोग ने सुनवाई के बाद सभी श्रेणी के उपभोक्ताओं के लिए अनुदान रहित बिजली की दर में दो प्रतिशत कमी का फैसला लिया है। विनियामक आयोग ने अपने निर्णय में कहा कि वितरण कंपनियों के राजस्व अधिशेष को ध्यान में रख दरों में वृद्धि के प्रस्ताव को अस्वीकृत कर दिया गया। सभी श्रेणी के उपभोक्ताओं के लिए वित्तीय वर्ष 2024 से 25 में बिजली की दरों में कमी किए जाने का फैसला लिया गया है। उज्जैन कॉन्क्लेव में दो सौ तिरासी इकाइयों को 508 हेक्टेयर भूमि आवंटित, इकसठ इकाइयों का लोकार्पण। मध्य प्रदेश के उज्जैन में दो दिवसीय रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव के पहले दिन राज्य के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने दो सौ तिरासी इकाइयों को 508 हेक्टेयर भूमि के लिए आवंटन पत्र प्रदान किए। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा है कि उज्जैन के रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव के बाद प्रदेश में जबलपुर, रीवा और ग्वालियर में भी रीजनल कॉन्क्लेव आयोजित की जाएगी।
कॉन्क्लेव के दौरान ही औद्योगिक इकाइयों के लोकार्पण और भूमि पूजन भी किए जाएंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कार्यक्रम के दौरान दो सौ तिरासी इकाइयों को 508 हेक्टेयर भूमि के लिए आवंटन पत्र प्रदान किए। ममता बनर्जी ने पीएम modi से की मुलाकात, शिष्टाचार बैठक बताया। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने शुक्रवार शाम यहां राजभवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi से मुलाकात की। संक्षिप्त बातचीत के अंत में उन्होंने इसे प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के बीच एक प्रोटोकॉल बैठक बताया। पश्चिम बंगाल की दो दिवसीय यात्रा पर आए प्रधानमंत्री हुगली जिले के आरामबाग में एक सार्वजनिक रैली को संबोधित करने के बाद शुक्रवार दोपहर बाद राजभवन पहुंचे। रैली में उन्होंने संदेशखाली जैसे मुद्दों और वित्तीय भ्रष्टाचार के मामलों पर राज्य सरकार और सत्तारूढ़ तृणमूल congress के खिलाफ तीखा हमला बोला। मुख्यमंत्री ने कहा, लोकसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा अभी बाकी है। बीएनटी की खास पेशकश।